नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं RCB टीम के धाकड़ गेंदबाज जॉश हेजलवुड के बारे में, जिसे RCB ने IPL 2022 के मेगा ऑक्शन से अपने स्क्वाड में शामिल कर लिया है। जी हाँ दोस्तों, जॉश हेजलवुड को RCB की टीम ने मेगा ऑक्शन से सात दशमलव सात पाँच करोड़ रुपए देकर अपने स्क्वाड में शामिल कर लिया है। तो दोस्तों इनको लेकर बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है, इनके हालिया फॉर्म को लेकर और इनके स्टैट्स को लेकर। इसके बारे में ही सारी जानकारी मैं आपको आगे इस वीडियो में देने वाला हूं। क्या है खुशखबरी हेजलवुड को लेकर, सारी बातें आपको बताऊंगा। तो दोस्तों अगर आप भी RCB टीम के फ़ैन हो तो वीडियो को दिल से एक लाइक कर दीजिए। वहीं दोस्तों हमारे चैनल पर नए हो तो इसे याद से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, ताकि ऐसे ही डेली अपडेट्स आप तक हमेशा पहुँचती रहे। वहीं Only RCB के नाम से हमारा Telegram Channel भी है, अगर उससे ज्वाइन नहीं किए हो तो उसे भी आज से ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ भी आपको RCB टीम से जुड़ी और cricket की हर एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ लगातार मिलती रहेगी। तो भाइयों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, फटाफट जाइए वहाँ पर उसे भी ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों IPL 2022 के लिए मेगा ऑक्शन खत्म हो चुका है। RCB ने कुल 19 खिलाड़ियों को खरीद करके अपने स्क्वाड में शामिल कर लिया है। इसमें Faf डुप्लेसिस, दिनेश कार्तिक और हेजलवुड जैसे कुछ बड़े खिलाड़ी भी मौजूद हैं। मगर भाइयों इन सभी खिलाड़ियों में से RCB टीम का एक पिक जो है सबसे अच्छा रहा जॉश हेजलवुड के रूप में, क्योंकि हेजलवुड का हालिया फॉर्म बेहद ही शानदार रहा है। वो जिस तरह से गेंदबाजी कर रहे हैं टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में, उसे देखते हुए RCB टीम मैनेजमेंट के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। दोस्तों बात करें हम हेजलवुड के हालिया फॉर्म की, तो हाल ही में ऑस्ट्रेलिया और श्रीलंका के बीच में टी ट्वेंटी सीरीज़ खेली जा रही है, जिसके पहले दो मैचों में हेजलवुड ने कुल सात विकेट हासिल किए हैं। जी हाँ दोस्तों, सात विकेट हासिल किए हैं हेजलवुड ने। पहले मुकाबले में हेजलवुड ने चार ओवर किए, बारह रन दिए और चार विकेट हासिल किए। इसके बाद दूसरे मैच में, जो मैच सुपर ओवर में भी गया था, उस मैच में हेजलवुड ने चार ओवर किए, बाईस रन दिए और तीन विकेट हासिल किए। यही नहीं दोस्तों, इस मैच में सुपर ओवर खेला गया, जिसमें गेंदबाजी करने जो है हेजलवुड आए और सुपर ओवर में भी हेजलवुड ने पाँच ही रन खर्च किए। तो उनके इस फॉर्म को देखते हुए RCB टीम मैनेजमेंट और फैंस के लिए ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। वहीं दोस्तों हेजलवुड ने पिछले तेरह टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मुकाबलों में कुल सत्ताईस विकेट हासिल किए हैं। जी हाँ दोस्तों, नोट कर लीजिए, सत्ताईस विकेट हासिल किए हैं और आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि उनके स्पेल्स कैसे रहे हैं। चार ओवर की गेंदबाजी में उन्होंने हमेशा जो है छः से कम ही रन दिए हैं ज़्यादातर मैचों में। बहुत कम बार ऐसा हुआ होगा जब वो छः की ज़्यादा की इकोनॉमी से रन दिए होंगे। उनका इकोनॉमी रेट भी इस दौरान जो है छः का ही रहा है पिछले तेरह टी ट्वेंटी आई मैचेस में। तो दोस्तों हेजलवुड जो है कमाल के फॉर्म में है और RCB टीम के सभी फैंस के लिए, टीम मैनेजमेंट के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। ये थी हमारी रिपोर्ट हेजलवुड के स्टैट्स और उनके हालिया फॉर्म को लेकर। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thanks for watching दोस्तों।